नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों चार बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर दोस्तों सरकारी कंपनी बीएसएनएल के बारे में। दोस्तों सरकारी कंपनी बीएसएनएल बंद होने के कगार पर पहुंच चुकी है। दोस्तों क्यों पहुंच चुकी है बंद होने के कगार पर, हम आपको पूरी खबर बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, एक आदमी ने 10 साल तक अपने हाथ नहीं धोए। क्यों नहीं धोए अपने हाथ, हम आपको पूरी रिपोर्ट बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, अमेज़न प्राइम पर फ्री में वीडियो एक साल तक कैसे देखोगे आप, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, भारत के अमीरों ने इस साल कितना दान दिया, हम आपको पूरी रिपोर्ट बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर दोस्तों, सरकारी कंपनी बीएसएनएल बंद होने के कगार पर पहुंच चुकी है। दोस्तों आखिरकार क्या हो गया इस सरकारी कंपनी को, और जो भी सरकारी कंपनियां होती है दोस्तों, या तो वह घाटे में चल रही होती है दोस्तों, या वह इसी प्रकार बंद होने के कगार पर पहुंच चुकी होती है, या कोई इशू होता है सरकार का, तो दोस्तों सरकारी कंपनियां कम ही उन्नति कर पाती है बनिस्पत प्राइवेट कंपनियों के। हाँ दोस्तों, और ये जो सरकारी कंपनी है बीएसएनएल दोस्तों, यह भी बंद होने के कगार पर पहुंच चुकी है। क्यों पहुंच चुकी है दोस्तों? क्योंकि दोस्तों लगातार बीएसएनएल जो कंपनी है दोस्तों, सरकारी टेलीकॉम कंपनी, यह लगातार नुकसान में चल रही है दोस्तों। रिपोर्ट के अनुसार सरकार ने कंपनी से सभी ऑप्शन तलाशने को कह दिया है। हाँ दोस्तों, सभी ऑप्शन तलाशने को कह दिया है। इनमें कंपनी को बंद करने का भी एक ऑप्शन है दोस्तों। कुल मिलाकर रिपोर्ट्स की यदि हम माने तो दोस्तों सभी ऑप्शन यदि फेल हो जाते हैं दोस्तों, तो दोस्तों एक ही ऑप्शन बचेगा बाद में सरकारी कंपनी बीएसएनएल को बंद करने का। और दोस्तों यदि यह कंपनी बंद हो जाती है दोस्तों, तो हम आपको बताएं कितने लाखों लोग बेरोजगार हो जाएंगे। दोस्तों हम आपको बताएं, टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट आई है दोस्तों, और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि बीएसएनएल को दिया गया यह आदेश कंपनी के आला अधिकारी और टेलीकॉम सेक्रेटरी अरुण सुंदर राजन की मुलाकात के बाद में आया है। रिपोर्ट के अनुसार बीएसएनएल के चेयरमैन अनुपम श्रीवास्तव ने इस मीटिंग में कंपनी के मौजूदा आर्थिक हालात के बारे में बातचीत करी और बताया कि इनमें कंपनी को हुए नुकसान और जियो की एंट्री से पड़े प्रभाव के बारे में बातचीत करी। दोस्तों सबसे बड़ी बात हम आपको बताएं, जब से जियो आया है दोस्तों, जब से जो भी टेलीकॉम सेक्टर की कंपनियां दोस्तों या तो वह बंद हो गई है या वह नुकसान उठा के काम कर रही है। दोस्तों हम आपको बताएं, आरकॉम जिस तरह से बंद हुई है दोस्तों, एयरसेल जिस तरह से बंद हुआ है दोस्तों, और कई कंपनियां बंद हो गई दोस्तों जियो के आने के बाद में। दोस्तों यह बीएसएनएल जो सरकारी कंपनी है दोस्तों, यह भी क्या बंद हो जाएगी, आने वाले समय में हमें देखना होगा। दोस्तों हम आपको यह बात बता दें, जो बीएसएनएल सरकारी कंपनी है दोस्तों टेलीकॉम की, यह भारत के अंदर लैंडलाइन और ब्रॉडबैंड सर्विस सहित बैंडविड्थ का बिजनेस करती है। और दोस्तों हम आपको बताएं, 2016-17 में इस कंपनी ने चार हज़ार सात सौ तिरानवे करोड़ का घाटा पेश किया था। दोस्तों 2017-18 में भी वही घाटा पेश करेगी। दोस्तों हम आपको बताएं, बीएसएनएल के एक प्रवक्ता ने टीओआई को बताया है कि बीएसएनएल ने सरकार से कहा है कि मार्केट में कट थ्रोट कंपटीशन के अलावा कंपनी बढ़ती उम्र वाले ज़्यादा कर्मचारियों की वजह से भी मुश्किलों में। हाँ दोस्तों, बीएसएनएल के अंदर जो रिटायरमेंट की उम्र तक पहुंच चुके हैं दोस्तों, वह लोग भी ज़्यादा है। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं, अगर 2019 और 20 में रिटायरमेंट की आयु कम कर दी जाती है तो बिल में लगभग 3000 करोड़ रुपए की बचत होगी। पिछले कुछ सालों से बीएसएनएल का स्ट्रगलर ज़्यादा बढ़ गया है दोस्तों, और इसकी वजह से मार्केट में जियो की आमद हो चुकी है। तो दोस्तों सरकारी कंपनी बीएसएनएल लगातार घाटे में चल रही है और दूसरा कारण है कि बीएसएनएल के अंदर जो कर्मचारी है उनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है। तो दोस्तों यह दो कारण दोस्तों प्रमुख, जिसके कारण आने वाले समय में दोस्तों बीएसएनएल जो कंपनी है टेलीकॉम की वह बंद हो सकती है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, एक आदमी ने 10 साल तक अपने हाथ नहीं धोए। हाँ दोस्तों, आप भी जानकर हैरान होंगे दोस्तों कि एक आदमी 10 साल तक अपने हाथ नहीं धोए। दोस्तों क्या यह आदमी गटर में गया होगा तब भी इसने अपने हाथ नहीं धोए? क्यों नहीं धोए दोस्तों? क्या इसको जीवाणु से डर नहीं लगता? दोस्तों यह आदमी यही बात कहता है कि इसे जीवाणुओं से डर नहीं लगता। और दोस्तों यह आदमी यह बात भी कहता है कि जीवाणु जैसी कोई चीज़ वास्तव में होती नहीं है। और यह आदमी यह भी कहता है दोस्तों, जिस जीवाणु को मैं आंखों से देख नहीं सकता वह इतने सूक्ष्म होते हैं, तो मैं मानूंगा नहीं कि जीवाणु होते हैं। दोस्तों फॉक्स न्यूज के होस्ट पीट हेगसेथ का कहना है कि संक्रामक सूक्ष्म जीवाणु मौजूद नहीं होते हैं क्योंकि यह नंगी आंखों से नहीं देखे जा सकते हैं। हार्वर्ड और प्रिंसटन ग्रेजुएट ने फॉक्स और अपने दोस्तों से आगे कहा है कि मैं खुद को इनाक्यूलेट मतलब बीमारियों के खिलाफ प्रतिरोध करता हूं। और दोस्तों उन्होंने यह टिप्पणी रविवार को उस समय करी जब शो के होस्ट एड हेनरी और जेडिडिया बिला ने सबके खाने के बाद बचे हुए पिज्जा को खाने को लेकर उनका मजाक उड़ाया था। हाँ दोस्तों, हेगसेथ ने कहा, मेरा 2019 का संकल्प है कि मैं जो ऑफ एयर कहूँगा वही ऑन एयर कहूँगा। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं, इस आदमी ने दोस्तों 10 साल तक अपने हाथ नहीं धोए और दोस्तों यह आदमी यही बात कहता है कि मैं जीवाणु जैसी चीज़ों को नहीं मानता हूँ। और दोस्तों इनका यह भी कहना है कि मैं बीमार भी नहीं हुआ हूँ दोस्तों। तो दोस्तों हमको यह देखकर तो ऐसा लगता है कि यह इंसान ने 10 साल तक हाथ नहीं धोए और दोस्तों यह है जो 10 साल तक हाथ नहीं धोए तो कीटाणु तो जो भी जीवाणु है दोस्तों यह इसके हाथों में रहे होंगे दोस्तों, और ये उन्हीं हाथों से खाना भी खाया होगा, लेकिन दोस्तों फिर भी बीमार नहीं हुआ। दोस्तों जो ये आदमी कह रहा है ये सही है या जो वैज्ञानिक कहते हैं कि हमारे शरीर के अंदर लाखों करोड़ों जीवाणु घूमते रहते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते हैं, हमें हाथ धोकर खाना खाना चाहिए। और दोस्तों इस आदमी ने इस बात को पूरी तरह से झुठला दिया है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों अमेजन प्राइम के बारे में। दोस्तों आप जानते हो अमेजन प्राइम के बारे में। दोस्तों अमेजन जो ई कॉमर्स सबसे बड़ी कंपनी है दोस्तों, उसने एक अमेजन प्राइम के नाम से एक शो शुरू किया था दोस्तों। और इस शो में दोस्तों आपको मूवीज़, नई नई मूवीज़, नाटक, सभी प्रकार के आप जो भी शो होते हैं दोस्तों वह देख सकते हो। दोस्तों हम आपको बताएं इसके लिए अमेजन आपसे लेता है नौ सौ निन्यानवे रुपये एक साल के लिए सब्सक्राइब करने के लिए। और दोस्तों आप एक साल तक इसका मज़ा ले सकते हो, लुत्फ़ उठा सकते हो। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं यह सेवा अब आपको फ्री में मिलने जा रही है। कैसे मिलेगी दोस्तों आपको ये सेवा फ्री में? दोस्तों ये सेवा फ्री में दे रहा है दोस्तों बीएसएनएल सरकारी कंपनी। हाँ दोस्तों जो टेलीकॉम कंपनी है बीएसएनएल दोस्तों यह सेवा फ्री में दे रही है आप लोगों को। लेकिन दोस्तों इसके लिए आपको कुछ खर्च करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हम आपको पहले ये बता दें कि 12 फरवरी को बीएसएनएल ने दोस्तों भारत फाइबर सेवा की शुरुआत कर दी है। हाँ दोस्तों, और दोस्तों इसके तहत ही यह सेवा दी जा रही है दोस्तों, जिसमें कंपनी ने यूजर्स के लिए सात सौ सतहत्तर रुपये से लेकर सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक के प्लान पेश किए हैं। वहीं अब कंपनी ने ऐलान किया है कि भारत फाइबर सेवा लेने वाले ग्राहकों को एक साल के लिए फ्री में अमेजन प्राइम की मेंबरशिप दी जाएगी। दोस्तों हम आपको बताएं अमेजन प्राइम मेंबरशिप का लाभ केवल उन्हीं ग्राहकों को मिलेगा जो सात सौ सतहत्तर रुपये या उससे अधिक का प्लान लेते हैं। बता दें दोस्तों सात सौ सतहत्तर रुपये वाले प्लान में यूजर्स को अठारह जीबी डाटा दिया जाएगा। इसके अलावा बारह सौ सतहत्तर रुपये वाले प्लान में यूजर्स को पच्चीस जीबी डाटा दिया जाएगा। चौबीस सौ निन्यानवे रुपये प्लान के अंदर यूजर्स को चालीस जीबी का डाटा दिया जाएगा। तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान के अंदर यूजर्स को अस्सी जीबी का डाटा दिया जाएगा।
और दोस्तों हम बड़े प्लान की बात करें तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान में यूजर्स को एक सौ बीस जी बी का डाटा दिया जाएगा। वहीं पर दोस्तों सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान में यूजर को एक सौ सत्तर जी बी का डाटा दिया जाएगा। तो दोस्तों यदि आप अमेजन प्राइम मेंबरशिप लेना चाहते हैं फ्री में, तो दोस्तों आज ही आप जो भारत फाइबर सेवा है बीएसएनएल की, दोस्तों वहां पर जाकर दोस्तों आप सेवा ले लीजिए। सबसे छोटा प्लान है सात सौ सतहत्तर रुपये का, यह आप ले लीजिए। और नौ सौ निन्यानवे रुपये का जो फ्री में आपको मिलेगा अमेजन प्राइम की मेंबरशिप, दोस्तों उसका आप आनंद उठाइए। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, भारत के अमीरों ने इस साल कितना दान दिया, इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। दोस्तों हमारे देश के दोस्तों बड़े-बड़े अमीर है दोस्तों, वह गरीबों को अनाथालय में दोस्तों विधवा आश्रमों में दान देते रहते हैं दोस्तों। तो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों कि हमारे सबसे बड़े दानवीर कौन है दोस्तों। हम आपको बताएं दोस्तों, भारत देश के पहले दानवीर है दोस्तों मुकेश अंबानी। हाँ दोस्तों, जो हमारे देश के सबसे नंबर वन के अमीर है दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक है दोस्तों। इन्होंने दान दिया है दोस्तों चार सौ सैंतीस करोड़ रुपए का। और दोस्तों दूसरे नंबर पर आ रहे हैं दोस्तों अजय पिरामल। हाँ दोस्तों, जो पिरामल ग्रुप के मालिक है दोस्तों, इन्होंने दान दिया है दोस्तों इस साल दो सौ करोड़ रुपए का। दोस्तों तीसरे नंबर पर आ रहे हैं दोस्तों विप्रो कंपनी के मालिक अजीज प्रेम जी। दोस्तों अजीज प्रेम जी ने एक सौ तेरह करोड़ रुपए का दान दिया है दोस्तों। और अगले दानवीर आ रहे हैं दोस्तों जिनका नाम है आदि गोदरेज। दोस्तों गोदरेज ग्रुप के मालिक है ये। और दोस्तों इन्होंने दान दिया है छियानवे करोड़ रुपए का। दोस्तों अगले दानवीर आ रहे हैं यूसुफ अली एम ए। हाँ दोस्तों ये लुलु ग्रुप के मालिक है दोस्तों, इन्होंने दान दिया है सत्तर करोड़ का। और दोस्तों अगले दानवीर है शिव नडार। दोस्तों ये एच सी एल के मालिक है, इन्होंने दान दिया है दोस्तों छप्पन करोड़ का। दोस्तों अगले दानवीर है साउजी ढोलकिया। दोस्तों यह हरी कृष्णा एक्सपोर्ट के मालिक है, इन्होंने दान दिया है दोस्तों इस साल चालीस करोड़ रुपए का। अगले दानवीर है दोस्तों शपूर जी फ्लोनजी मिस्त्री। दोस्तों ये शपूर जी फ्लोनजी ग्रुप के मालिक हैं दोस्तों, इन्होंने दान दिया है छत्तीस करोड़ रुपए का। दोस्तों अगले दानवीर है साइरस मिस्त्री। दोस्तों पूर्व चेयरमैन रहे हैं दोस्तों टाटा सन्स के। और दोस्तों इन्होंने दान दिया है छत्तीस करोड़ रुपए का। अगले दानवीर है दोस्तों गौतम अडानी। दोस्तों अडानी ग्रुप के मालिक हैं, इन्होंने दान दिया है दोस्तों तीस करोड़ रुपए का। तो दोस्तों हमने आपको दानवीरों के नाम बता दिए हैं। यह हमारी आज की पूरी खबर। नमस्कार।